हाय एवरीवन, स्वागत है आप सबका फिर से एक नए video पर। दोस्तों आज हम लोग देखेंगे इस video में percentage से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। आशा करता हूं आपको video पसंद आएगा। अगर मैं video पसंद आएगा तो एक लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों, और आपसे हाथ जोड़ करके निवेदन है, अगर मैं चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। एक टेम्पो 25 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जा रही है, उसकी चाल 5% बढ़ गई, अब उसकी चाल होगी। तो जब भी ऐसा क्वेश्चन देना तो देखिए कितने की स्पीड से जा रही, 25, कितना बढ़ गया 5, तो प्रतिशत मान में वृद्धि, प्रतिशत मान में वृद्धि लिख लीजिए ऐसे वृद्धि, तो प्रतिशत मान में वृद्धि कितना है, तो 5% है। तो अब लिखेंगे वृद्धि, तो वृद्धि कितना हो गया, तो सीधे सीधे लिखेंगे हम, तो पच्चीस, पाँच परसेंट मल्टीप्लाई पच्चीस, पच्चीस का पाँच परसेंट, तो अब कितना वृद्धि हुआ है, तो पाँच बटा सौ, ऐसे ही तो लिखेंगे, percentage का मान होता है, और मल्टीप्लाई 25 कर देंगे, 25 से काटेंगे 25 चौको सौ इज इक्वल टू कितना आएगा, तो इसको भाग दे दीजिए, तो चार इक्यानवे चार, चार दूनी आठ, चार पाँचे बीस, एक दशमलव दो पाँच बढ़ गया। तो कितना अब लिखेंगे नई चाल, उसकी अब नई चाल, तो अब नई चाल कितनी हो जाएगी, चाल में वृद्धि के बाद नई चाल, तो ऐसे लिख लीजिए नई चाल बराबर कितना होगा, तो 25 तो पहले था ही, अब कितना बढ़ गया, एक दशमलव दो पाँच बढ़ गया, तो जोड़ेंगे तो छब्बीस दशमलव दो पाँच किलोमीटर पर आवर स्पीड हो गया। तो इस तरह से सिंपली आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे। अगर मैं मान लीजिए आपको एक ही लाइन में इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है तो कैसे सॉल्व करेंगे, तो आइए देखते हैं। अब लिखेंगे नई चाल, नई चाल, ये ट्रिक यूज कर लीजिए, आपका एक ही लाइन में आ जाएगा। तो कितना चाल है, तो 25 है, 25, अब ब्रैकेट में लिखिए 100 अब प्लस 5 अब बाई 100 से डिवाइड कर दीजिए। तो इस ट्रिक का यूज, मतलब ये भी फार्मूला है, तो इस फार्मूला का यूज कर लीजिए। 25 से काट दीजिए, 25 चौको सौ, हाँ ये हो जाएगा आपका 105। ब्रैकेट वाले से मत काट दीजिएगा, 100 से 100 मत काट दीजिए, ब्रैकेट के अंदर रहता है उसको सॉल्व किया जाता है, तब जाके फिर आगे प्रोसेस किया जाता है दोस्तों। अब इसको 4 लिख लेंगे। अब देखिए चार दूनी आठ, नौ दस, चार छः के चौबीस, चार दूनी आठ, चार पचे बीस, तो किलोमीटर पर आवर। तो इस तरह से ऐसे भी आप चाहें तो लगा सकते हैं, अदरवाइज ऐसे भी लगा सकते हैं। दोनों प्रोसेस में से जो आपको अच्छा लगा होगा एक कमेंट करके जरूर बताइएगा दोस्तों। दोस्तों इस क्वेश्चन में कहा गया है अगर माह की 10 तारीख को किसी स्थान का तापमान 40 डिग्री सेल्सियस था, अगले दिन बरसात होने के कारण तापमान 30% गिर गया, अब तापमान है, तो तापमान में कमी, यहाँ पे लिखिए सीधे सीधे ना, तापमान में कमी, ताप मान में कमी, तो ऐसे सीधे सीधे लिख लीजिए कमी। एकदम बेसिक कॉन्सेप्ट को क्लियर करते हुए हम लोग क्वेश्चन को लगा रहे हैं दोस्तों। तो तापमान में कमी कितना है, तो 30 प्रतिशत है कितने का, तो 40 डिग्री सेल्सियस का। ऐसे लिखिए कितना कम हो गया तापमान, तो 30 बटा सौ, percentage का मतलब तो यही होता है, मल्टीप्लाई 40 डिग्री सेल्सियस, तो 40 बस लिख लीजिए। एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, एक जीरो से एक जीरो, तो कितना आ गया, चार तिहाई बारह। तो लिखेंगे तीस प्रतिशत गिरने के बाद नया तापमान, तो अब तापमान लिख लीजिए, अब तापमान मतलब नया तापमान भी लिख सकते हैं, अब तापमान, तापमान यानी कि बारिश के बाद जब गिर गया टेम्परेचर तब, तो पहलवा 40 डिग्री सेल्सियस था, अब गिर गया कितना डिग्री सेल्सियस, तो 12 डिग्री सेल्सियस गिर गया दोस्तों। तो कितना बचा है, तो 10 में से 2 गया 8, 3 में से 1 गया 2, तो 28 डिग्री सेल्सियस तापमान अब है। इसी को अगर मैं चाहें तो आप एक लाइन में भी लगा सकते हैं। देखिए कैसे लगाएंगे, तो 40 डिग्री सेल्सियस तापमान था, 100 माइनस तीस डिग्री सेल्सियस कम हो गया, ऐसे कर लेंगे सिंपली। अब बट्टा लिख लेंगे 100, बस ऐसे कर लेना है, इज इक्वल टू चालीस गुणे सत्तर अब बट्टा सौ, एक जीरो से एक जीरो, एक जीरो से एक जीरो, तो कितना आ जाएगा चार गुणे सात, और चार गुणे सात कितना होता है, तो 28 डिग्री सेल्सियस। तो इस तरह से भी आप सिंपली क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, अदरवाइज ये वाला प्रोसेस यूज कर सकते हैं। तो आशा करता हूं ये दूसरा क्वेश्चन भी आपको अच्छी तरह से समझ में आया होगा दोस्तों। दोस्तों यहाँ पे एक क्वेश्चन दिया गया है, एक वस्तु का मूल्य 800 रुपया था, इसमें आठ परसेंट की कमी हो गई, नया मूल्य है, तो आठ परसेंट की कमी के बाद इसका नया मूल्य क्या होगा दोस्तों, तो आपको बताना है। कमेंट करके जरूर बताइएगा इसका आंसर। और मूल्य होगा चौंसठ रुपया, सात सौ छत्तीस रुपया, आठ सौ चौंसठ रुपया, सात सौ बानवे रुपया। तो ये चार ऑप्शन है नया मूल्य के लिए, तो ये इन चारों में से ही कोई एक ऑप्शन सही है। ये देखते हैं हम लोग अगला क्वेश्चन। अगले क्वेश्चन में कहा गया है दोस्तों कि एक गांव में पंद्रह परसेंट लोग निरक्षर हैं, तो लिखेंगे प्रतिशत निरक्षरता, यानी प्रतिशत निरक्षर कितने हैं, तो सीधे सीधे लिखेंगे प्रतिशत निरक्षर इज इक्वल टू पंद्रह परसेंट। कुल जनसंख्या कितनी है, तो गांव की जनसंख्या जो है सीधे सीधे लिखिए जनसंख्या, जनसंख्या कितनी है दोस्तों, तो गांव की जनसंख्या जो है ना वो दो हजार चार सौ है। अब कह रहा है निरक्षरों की संख्या बताइए, यानी कितने लोग निरक्षर हैं, तो यहाँ पे सीधे सीधे लिखिए ये पंद्रह परसेंट है। निरक्षर, निरक्षर कितने लोग हैं, तो निरक्षर बराबर बस लिख लीजिए पंद्रह परसेंट कितने का, तो मल्टीप्लाई चौबीस सौ का, तो निरक्षर की संख्या निकल जाएगी इससे। तो सीधे सीधे निकालिए यहाँ पे पंद्रह, अब percentage का मतलब तो बट्टा सौ होता है दोस्तों, मल्टीप्लाई चौबीस सौ, इस तरह से लिख लीजिए। अब देखिए एक जीरो से एक जीरो, फिर एक जीरो से एक जीरो कैंसिल आउट हो जाएगा, तो इसको सॉल्व करेंगे अगर मैं तो पंद्रह मल्टीप्लाई चौबीस ही तो होगा ना। अब पंद्रह का चौबीस में दोस्तों मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको कितना मिल जाएगा यहाँ पे, तो पंद्रह चौको साठ, छः पंद्रह दूनी तीस और छः छत्तीस, यानी तीन सौ साठ लोग जो है उस गांव में निरक्षर हैं। दोस्तों रहीम ने गणित में 50 में से 33 अंक प्राप्त किए तथा हिंदी में 60 में से 36 अंक। रहीम को किस विषय में अच्छे अंक मिले? तो दो विषयों में उससे अंक मिले हैं और दोनों में से पूछ रहा है किसमें उसका percentage मान अधिक है, तभी तो पता चलेगा किसमें अच्छा नंबर मिला है। तो यहाँ पे हम लिख लेंगे पहले गणित है तो लिखिए गणित, और इधर लिख लेंगे ना हम लोग और कौन सा सब्जेक्ट है, तो हिंदी है, तो यहाँ पे हम लोग लिख लेंगे हिंदी। अब ध्यान से देखिएगा ना दोस्तों, गणित में प्राप्तांक कितना है, तो प्राप्तांक है, प्राप्तांक, प्राप्तांक मतलब कितना उसको प्राप्त हुआ है, तो उसको प्राप्त हुआ है तैंतीस। पूर्णांक कितना है, तो पूर्णांक है उसका दोस्तों, पूर्णांक मतलब कितना अंक का पेपर हुआ है, तो टोटल मार्क्स उसका कितना है, तो पचास का है। अब percentage लिख लीजिए, percentage मान, percentage अंक कितना उसका है, तो percentage अंक इज इक्वल टू होता है प्राप्तांक बटा पूर्णांक गुणे सौ, यही तो होता है ना। पचास से काट दीजिए, पचास दूनी सौ, तो ये कितना आ गया तैंतीस गुणे दो, तैंतीस मल्टीप्लाई दो, तैंतीस दूनी छाछठ परसेंट उसको गणित में अंक मिला है। सेम यही प्रोसेस इसमें कर लीजिए। तो इसमें देखिए प्राप्तांक उसका कितना है, तो प्राप्तांक है, प्राप्तांक उसको मिला हुआ है, इसमें कितना मिला हुआ है, साठ में से छत्तीस नंबर मिला हुआ है, लिखिए छत्तीस। और पूर्णांक कितना है, तो यहाँ पे पूर्णांक देखेंगे तो पूर्णांक इज इक्वल टू हो जाएगा उसका साठ में से मिला हुआ है, तो साठ टोटल नंबर साठ का उसका पेपर हुआ है, टोटल मार्क ऑब्टेन्ड मार्क, ऐसे भी लिख सकते हैं आप। अब percentage अंक इसमें कितना मिला हुआ है हिंदी में, तो हिंदी का पता कीजिए, तो पूर्णा प्राप्तांक कितना है छत्तीस, पूर्णांक कितना है साठ, अगुणे सौ, यही तो करेंगे, एक जीरो हुआ से एक जीरो हुआ काट दीजिए, छः से काटिएगा छह छह के छत्तीस, तो कितना आ गया सिक्स मल्टीप्लाई टेन, और सिक्स टेन जा सिक्सटी, तो इस तरह से सिक्सटी परसेंट। अब आप बताइए दोनों में से किसमें उसको अच्छा नंबर मिला हुआ है, तो गणित में मिला छाछठ परसेंट, हिंदी में मिला साठ परसेंट, तो गणित जो है उसी में उसको अच्छा नंबर मिला हुआ है। तो इस तरह से आपका आंसर होगा गणित। आशा करता हूं दोस्तों ये पांचों क्वेश्चन अच्छी तरह से आपको समझ में आया होगा percentage का। तो percentage nikalna इसी तरह से आपको धीरे-धीरे अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा अगर मैं आप अच्छी तरह से प्रैक्टिस करेंगे तो। तो किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करने के लिए अगर मैं शुरू से ही आप तैयारी अच्छी तरह से करेंगे तो कोई भी कंपटीशन का एग्जाम आपके लिए टफ नहीं रह जाएगा। शुरू से ही एकदम बेस लेवल से ही छः सात से ही आप अच्छी तरह से तैयारी कर रहे हैं, नौ में पढ़ रहे हैं, दस में पढ़ रहे हैं या कोई कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, तो भी आप इस video को देख करके percentage के क्वेश्चंस और भी सारे जो भी video आते हैं उसको देख करके आप अपने मैथ को अच्छा सुधार कर सकते हैं। आशा करता हूं आपको सभी video अच्छे लगते होंगे। अगर मैं video अच्छा लगता है तो दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और दोस्तों अगर मैं चैनल पर आप नए हैं तो आपसे हाथ जोड़ करके निवेदन है, चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट video में नए प्रश्नों के साथ। Thank you, best of luck.